प्यारे दोस्तों, Total Vacancy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से BTSC Anm 10709 के रिगार्डिंग में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मैं आप सभी को बताने वाला हूं केस के रिगार्डिंग में कि केस का क्या अपडेट निकल कर आया है वो मैं आप लोग को समझाऊंगा, क्योंकि आज के डेट में यानी कि 12 फरवरी को यहां पर हाई कोर्ट में इस केस का सुनवाई था। आपको पता होगा संविदा एएनएम बहनों ने केस किया है कि यहां पर जो बहाली का प्रक्रिया 2018 के नियमावली के अनुसार था उसी के आधार पर किया जाए, ना कि 2023 का नया नियमावली थोपा जाए। इनका यही कहना था। अब देखिए क्या यहाँ पर केस की सुनवाई में निकल कर आया वो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। तो सबसे पहले बीटी यहाँ पर जो इसका ऑफिशियली वेबसाइट है पटना हाई कोर्ट का, वहां पर आपको अपडेट अभी देखने को नहीं मिलेगा, वहां पर कल आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो ई कोर्ट सर्विस है उसके माध्यम से जो अपडेट्स आ रहे वो मैं आपको बताऊंगा, और कोर्ट में क्या हुआ है जिसके कारण से यहाँ पर आज सुनवाई नहीं हो पाया वो मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले डेट की बात किया जाए तो डेट यहां पर बढ़ा दिया गया है, यानी कि नेक्स्ट हियरिंग 15 फरवरी को होगा। अब क्यों 11 फरवरी को फाइनल डिसीजन लेना था, क्यों नहीं लिया गया, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा दोस्तों। जो यहाँ पर 12 फरवरी को दोस्तों यहाँ पर था, यहाँ पर हियरिंग, तो उसमें क्या हुआ वो भी मैं आप लोगों को समझाने का प्रयास करूंगा। अभी के लिए ये आप अपडेट समझ लीजिए कि जो नेक्स्ट हियरिंग डेट रखा गया है वो होने वाला है 15 फरवरी, यानी कि 15 फरवरी को एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होगा सभी एएनएम के लिए। जो भी यहाँ पर छात्र आप कह सकते हो बहाली में डिप्लोमा मतलब कि जो 2018 के नियमावली चाहते हैं उन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूं जो मुझे अपडेट्स आ रहे हैं, सूत्रों के मुताबिक जानकारी मिला है, व्हाट्सएप के थ्रू जो मुझे जानकारी मिला है उसके थ्रू मैं आपको बता देना चाहता हूं आज के डेट में सुनवाई आ, हुआ हो नहीं सका, मतलब कि बहस नहीं हो पाई, जो भी बहस होता है वो बहस नहीं हुआ। अब उसके किसके कारण से, क्योंकि आपको पता होगा बिहार में अभी के समय में पॉलिटिक्स के जिधर बहुत ही अनस्टेबिलिटी है, माने कि बहुत सारे बातें चल रहा है आ, सरकार को लेकर के, इसी कारण से आज के डेट में ये चीज आपको देखने को मिला, इसी कारण से आज सुनवाई नहीं हो पाया। अब इसके लिए अब अगला डेट रखा गया है 15 फरवरी को, अब अपडेट आएगा। अब जैसे ही कोई अपडेट मुझे आता है मैं आपको बता दूंगा। अभी के अनुसार यही है कि यहाँ पर अगला सुनवाई 15 तारीख को रखा गया है और हो सकता है 15 तारीख को ही फाइनल डिसीजन देखने को मिल जाए। लेकिन बहुत लोगों को उम्मीद थी कि आज के डेट में यानी कि 12 फरवरी को एक महत्वपूर्ण डिसीजन, चाहे वो पक्ष में या फिर विपक्ष में कोई भी जानकारी निकल कर आए, लेकिन उम्मीद पर खड़ा नहीं उतरा गया है। अभी के समय में मैं आपको बता देना चाहता हूं अगला सुनवाई 15 तारीख को रखा गया है और उम्मीद यही है कि 15 तारीख को एक फाइनल डिसीजन आप सभी को देखने को मिलेगा। अब डिसीजन क्या आएगा क्या नहीं आएगा उस पर कहा नहीं जा सकता जब तक सरकार अपना राय नहीं देगी। सरकार का जो यहाँ पर जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो जज साहब है वो जब तक नहीं बताते हैं तब तक कुछ भी कहा नहीं जा सकता। लेकिन अभी के लिए तो एएनएम के लिए नज़रिए से देखा जाए तो एएनएम के नज़रिए से ज़्यादा यहाँ पर दबदबा बना हुआ है। बाकी जैसे ही अपडेट आता है मैं आपको बता दूंगा। ये एक छोटा सा अपडेट देना था वो मैं आप लोगों को बता दिया। धन्यवाद।